आज भारत का समाज आकांग्षी समाज है, एस्पिरिस्टनल सुसाइटी है, आज 21 सदी के इस दसक में लोग कम समय में जादा से जादा दूर तक पहुंचना चाहते हैं, जादा से जादा सुविदाएं चाहते हैं, सरकार में होने के नाते, यह हम सभी का दाईत्व है, कि भारत के लोगों की इस आकांग्षा को, राजस्थान के लोगों की इस आकांग्षा को, हम सब मिलकर के पूरा करें, हम सब जानते हैं कि सड़क के साथ ही कहीं जल्दी आने जाने के लिए रेलवे कितनी जरूरी होती है, आज भी गरीब या मद्यमबर को सब परिवार कहीं जाना है, तो उसकी पहली पसंद रेल ही होती है, इसलिए आज भारत सरकार अपने दसकों पुराने रेल नेट्वर को सुधार रही है, आधुनिक बना रही है, आधुनिक ट्रेने हो, आधुनिक रेलिवे स्टेशन हो, आधुनिक रेलिवे ट्रैक्स हो, हम हर स्थर पर एक साथ चारों दिशाओं में काम कर रहे हैं, आध राजस्तान को भी उसकी पहली वंदे भारत एक्स्प्रेस मिल चुकी है, यहाँ मावली, मारवार, गेज परिवर्तन की मांग भी तो कबसे चल रही थी, यह पुरी हो रही है, इसी तरह, अमदाबाद, उदैपूर के बीच, पूरे रूट को ब्रॉडगेज में बदलने का काम भी कुछ मेने पहले पुरा हुआ है, इस नए रूट पर जो ट्रेन चल रही है, उसका बहुत लाब उदैपूर और आसपास के लोगों को हो रहा है, साथियो, पूरे रेल नेटवर्क को मानव रही थाटकों से मुक्त करने के बाद, हम अब तेजी से पूरे नेटवर्क का बिजली करण कर रहे हैं, हम उदैपूर रेल्वे स्टेशन की तरह ही देश के सैक्डो रेल्वे स्टेशनों को आधूनत बना रहे हैं उनकी केपेसिटी बढ़ा रहे हैं और इन सब के साथ ही अम्माल गाड़ियों के लिए स्पेशल ट्रैक डेडिकेटेड फ्रेट कुरिडोर बना रहे हैं साथियों पिछले नव वर्षों में राजस्तान का रेल बजेट भी 2014 की तुलना में 14 गुना बड़ा है बीते नव वर्षों में राजस्तान के लगभग 75 प्रतिशत रेल नेट्वर्क का बिजली करण किया जा चुका है यहां गेज परिवर्तन और दोहरी करण का बहुत बड़ा लाप डुंगरपूर, उदैपूर, चितोड, पाली, सिरोई और राजस्मन जैसे जिलों को मिला है वो दिन दूर नहीं जब राजस्तान भी रेल लाइनों के शत प्रतिशत बिजली करण वाले राज्यों में शामिल हो जाएगा